I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
अध्याय दस, झूलम झूली, पृष्ठ संख्या साठ, आनंदमयी कविता।
माटी माटी खेलें, आओ पानी पानी खेलें, धरती में बीजों को बोएँ, खेल किसानी खेलें, छुपम छुप्पी खेलें, आओ झूलम झूली खेलें, चढ़े पेड़ पर पकड़म पकड़ी, कूदम कूदी खेलें।
श्याम सुशील, इस पृष्ठ पर दिए गए चित्र में बच्चे खेल रहे हैं। पृष्ठ संख्या इकसठ, बातचीत के लिए।
एक, बच्चे क्या-क्या कर रहे हैं?
दो, आपको कौन-कौन से खेल पसंद हैं?
तीन, माटी माटी खेल कैसे खेला जाता होगा?
शब्दों का खेल।
एक, शब्दों का दूसरा साथी खोजकर बताइए, लिखिए और पढ़कर सुनाइए।
छुप्पम छुप्पी, झूलम रिक्त स्थान, पकड़म रिक्त स्थान, कूदम रिक्त स्थान।
दो, यहाँ दी गई शब्दों के नाम सुनिए। झूला, छुप्पम, खेल, झंडा, खेत, छतरी।
बताइए इन नामों की पहली ध्वनि में क्या अंतर है?
तीन, इन शब्दों को पढ़िए, उ या ऊ की मात्रा लगाकर नए शब्द बनाइए और लिखिए।
फल, रिक्त स्थान, पल, रिक्त स्थान, परी, रिक्त स्थान, सराही, रिक्त स्थान। शिक्षण संकेत।
झूला, छुप्पम, खेल, झंडा, खेत, छतरी आदि एवं अन्य शब्दों की सहायता से बच्चों को झ, छ, ख की ध्वनि, आकृति या अक्षर से परिचित कराएँ।
इनसे बनने वाले अन्य शब्द भी पूछें।
बच्चों से पूछें कि उनकी भाषा में इन्हें क्या कहते हैं।
पृष्ठ संख्या बासठ। पढ़िए और मिलाइए।
चढ़े पेड़ पर पकड़म पकड़ी, आओ झूलम झूली खेलें, छुपन छुपाई खेलें, धरती में बीजों को बोएँ।
इस पृष्ठ पर दिए गए पहले चित्र में एक लड़की पेड़ की डाली से बंधे झूले पर झूला झूल रही है।
दूसरे चित्र में एक लड़का पेड़ पर चढ़ा है और दूसरा खुश हो रहा है। तीसरे चित्र में एक बच्चा धरती में कुछ बोने की कोशिश कर रहा है। चौथे चित्र में कुछ बच्चे छुपन छुपाई खेल रहे हैं। पृष्ठ संख्या तिरसठ।
खेल खेल में कक्षा के अपने साथियों के साथ मिलकर कविता में दिए गए खेल खेलिए। खेल का चित्र बनाकर अपने परिवार के लोगों को बताइए।
झटपट कहिए।
एक थे भाई खट, एक थे भाई पट, पाई एक मटर, दोनों दौड़े झट, आधी खाए खट, आधी खाए पट, वो देखो खटपट, सोए हैं सट सट।
सुशील शुक्ल। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें दो चूहे हैं और वो कुछ खाने की तैयारी कर रहे हैं। पृष्ठ संख्या चौसठ। चित्र और बातचीत। पृष्ठ संख्या चौसठ और पैंसठ में एक गाँव का चित्र दिखाया गया है, जिसमें
एक महिला अनाज काट रही है और उससे थोड़ी ही दूर पर एक मचान बना हुआ है।
एक महिला ट्रैक्टर चला रही है।
एक बच्ची बकरी को चारा खिला रही है।
एक महिला ओखली में कुछ कूट रही है।
एक महिला कुएँ से पानी निकाल रही है।
एक किसान अपने कंधे पर हल रखे खेत की तरफ़ जा रहा है।
एक व्यक्ति घड़े में पानी भरकर कहीं जा रहा है।
एक किसान अपने खेतों में खाद डाल रहा है।
एक महिला अपने सर पर टोकरा रखे सब्ज़ी बेच रही है।
बच्चे खेल रहे हैं।
शिक्षण संकेत। पोस्टर के विषय में चर्चा करें, जैसे खेतों में कौन-कौन क्या-क्या काम कर रहा है, खेत में मचान क्यों बनाई जाती होगी आदि।
संख्या छियासठ। चित्रकारी।
हमारी थाली तक रोटी कैसे पहुँचती है, चर्चा कीजिए और फिर चित्रों द्वारा बताने का प्रयास कीजिए। चित्र बनाने के साथ-साथ कुछ शब्द भी लिखिए।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी। वाचन स्वर असर नवाज़ उस्मानी और सुम्बुल शकील। तकनीकी निर्देशन बटी लैंग लिंगदोह। ध्वन्यांकन मयंक कुमार। निर्माण सहायक तनु गुप्ता। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.